क्या हाल है आप सबके। Date for reckoning of age को लेकर सीपीओ के नोटिफिकेशन के बाद से आप लोगों के बहुत ज्यादा ईमेल्स और मैसेजेस आए। कल स्टेनो की नोटिफिकेशन के बाद तो आप लोगों ने अनअकैडमी पर मुझे बहुत ज्यादा मैसेजेस किए। ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए, इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को एक वीडियो बना के क्लियर करूं काफी चीजें। इस वीडियो को सुनने से ज्यादा मैं चाहूंगा कि आप लोग समझिएगा। कुछ फैक्ट्स हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा और बहुत कुछ समझाऊंगा इस वीडियो में। शुरू करने से पहले मैं सभी एसएससी एस्पिरेंट्स को कहना चाहूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और शेयर जरूर करिएगा। सभी एस्पिरेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। देखो, ज्यादा केसेस की बात नहीं करेंगे, सिर्फ एक ही केस उठाएंगे, उसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा और उसी से आपको क्लियर हो जाएगा कि आगे क्या होने वाला है। अब जो मैं आपको बताऊंगा आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। सीएचएसएल दो हज़ार सोलह की अगर मैं बात करूं तो सीएचएसएल दो हज़ार सोलह के लिए जो date थी फॉर रेकनिंग ऑफ एज वो थी एक जनवरी दो हज़ार सत्रह। तब दो हज़ार सोलह सीएचएसएल के एस्पिरेंट्स ने बहुत ज्यादा ग्रीवेंस डाली, बहुत ज्यादा एफर्ट्स किए और एसएससी ने एक नोटिस निकाला जिसमें एसएससी ने क्या कहा कि एक अगस्त दो हज़ार सोलह तक भी जो एस्पिरेंट्स हैं जो एज क्राइटेरिया को मीट कर रहे हैं वो भी एलिजिबल हैं और एक जनवरी दो हज़ार सत्रह तक जो मीट कर रहे हैं वो भी एलिजिबल है। तो ऐसे केस में जो एफर्ट्स उन्होंने किए उससे फायदा हुआ। लेकिन अब जो मैं बताऊंगा वो सुनिए। सीएचएसएल सेवनटीन में सेम केस हुआ और जो सीएचएसएल सेवनटीन का नोटिफिकेशन था वो आया अठारह नवंबर दो हज़ार सत्रह को और जो उसमें date थी फॉर रेकनिंग ऑफ एज वो थी फर्स्ट अगस्त दो हज़ार अठारह। ध्यान दीजिएगा, एक जनवरी दो हज़ार अठारह नहीं, एक अगस्त दो हज़ार अठारह। पर फिर सभी सीएचएसएल सत्रह के एस्पिरेंट्स ने सोचा कि दो हज़ार सोलह में तो बहुत ज्यादा एफर्ट्स किए थे, ग्रीवेंस डाली थी, तो चेंज कर दी थी एसएससी ने date. तो सत्रह के एस्पिरेंट्स ने भी वही किया, बहुत ज्यादा ग्रीवेंस डाली, बहुत एफर्ट्स किए, बहुत कुछ किया। लेकिन आपको जान के हैरानी होगी कि एसएससी का जो नोटिस आया उसमें एसएससी ने क्लियरली मना कर दिया कि कोई चेंज नहीं होगा। ये वो नोटिस है जो सत्रह के एस्पिरेंट्स की ग्रीवेंसेस के बाद, एफर्ट्स के बाद आया। यहां पर आप देखो क्लियरली मेंशन है, crucial date for reckoning of age and educational qualification for C H S L E two thousand seventeen would be first August two thousand eighteen and no change in this date would be made. तो उस टाइम पे एसएससी ने क्लियरली लिख दिया और सारे बच्चों के सारे एफर्ट्स वेस्ट चले गए। बहुत से बच्चों का नुकसान हुआ, बहुत से ऐसे एस्पिरेंट्स थे जिनका लास्ट अटेम्प्ट था वो भी रह गया, पर एसएससी अड़ी रही, एसएससी ने कोई चेंज नहीं किया date में। इसके बाद फिर जब भी ऐसा कुछ हुआ है तो एसएससी की date फाइनल रही है, उसमें कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। अब बात कर लेते हैं करंट सिचुएशन की। एक चीज मैं चाहूंगा कि आप सब समझो। देखो, ये आप सब जानते हो कि ये गलत है, मैं भी मानता हूं इस बात को कि ये गलत है, इसलिए मैं आप में से किसी को भी एफर्ट्स करने से नहीं रोकूंगा। मैं ये नहीं कहूंगा कि आप एफर्ट्स मत करो, ग्रीवेंस नहीं डालो, लेकिन मैं आपको एक चीज अपने बिहाफ पे, एक्सपीरियंस के बिहाफ पे कहना चाहूंगा कि अब ये date चेंज नहीं होगी, ये एक जनवरी दो हज़ार बीस ही रहेगी, चाहे वो सीपीओ के एग्जाम के लिए हो या स्टेनो के एग्जाम के लिए हो। आपको एफर्ट्स करना है, आप अपने एफर्ट्स करके देख सकते हो। अब अगर बात करें सीजीएल दो हज़ार उन्नीस के नोटिफिकेशन में क्या हो सकती है ये date, तो उसके लिए भी आपको थोड़ा टाइम वेट करना पड़ेगा। या तो एक जनवरी दो हज़ार बीस होगी या फिर एक अगस्त दो हज़ार बीस होगी। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हो कि एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस होगी तो ऐसा नहीं होगा। उम्मीद करता हूं कि आपने जो इतने सारे मैसेजेस किए उसके बाद जो मैंने ये वीडियो बनाई उससे आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। पढ़ने वाले बच्चों के लिए अच्छी खबर यह है कि सुल्तान सर यानी कि संदीप सर का भी बैच स्टार्ट हो गया है और भगवती सर और आदित्य सर का भी बैच स्टार्ट होने वाला है। ये तीन बहुत ही बेहतरीन कोर्सेज है, आप इन कोर्सेज में एनरोल जरूर करिएगा। इसके अलावा अभिनय सर, मोहित गोयल सर और पवन राव सर के भी बेहतरीन बैचेस चल रहे हैं। Maths, English, reasoning, G K, static G K, current affairs सब कुछ आपको एक ही प्लान में मिल जाएगा। मैं आप सबसे कहूंगा कि आप वन ईयर का प्लान लेना, क्योंकि छह महीने और एक साल के प्लान में सिर्फ आठ सौ रुपए का डिफरेंस है और वैलिडिटी डबल हो रही है। चार हजार रुपए में आपको इन सभी टॉप एजुकेटर्स के सभी पेड कोर्सेज मिल जाएंगे। लेटेस्ट पैटर्न पर mock test, class test, class P D F, डाउट सेशन, सब कुछ आपको इसी के अंदर मिलेगा। आपको अलग से कुछ भी पे नहीं करना है। चार हजार रुपए में ये सब कुछ लेने के लिए आपको डिस्काउंट कोड कहां पर लगाना है मैं आपको बता देता हूं। आप सभी पढ़ने वाले एस्पिरेंट्स अनअकैडमी के ऐप को खोलकर एसएससी एग्जाम्स चूज करके गेट सब्सक्रिप्शन जब आप करेंगे, वन ईयर का प्लान चूज करिए, उसके बाद रेफरल कोड यानी कि डिस्काउंट कोड की जगह एंटर करिए प्रतियोगिता मंत्रा बिना स्पेस के। जैसे ही आप प्रतियोगिता मंत्रा कोड अप्लाई करेंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। उसके बाद आप प्री और मेंस के सभी स्पेशल बैचेस में एनरोल करिए। एसएससी के अलावा भी अगर आप U P S C exams, bank exams, railway exams या कैट एग्जाम्स किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब भी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए यही कोड अप्लाई करना है प्रतियोगिता मंत्रा। आप कोड को ध्यान से देख लीजिए, लिख लीजिए, बिना स्पेस के आपको अप्लाई करना होता है प्रतियोगिता मंत्रा। आपको अगर कोई भी डाउट है किसी भी तरीके का तो नीचे कमेंट में बिंदास पूछ सकते हैं, मेल करना चाहे मेल कर सकते हैं। पर्सनल मैसेज अगर आप लोग मुझे करना चाहते हो तो अनअकैडमी पर प्रतियोगिता मंत्रा को फॉलो कर लो, फॉलो बटन को दबा दो, उसके बाद आप मुझे पर्सनल मैसेज भेज पाओगे। ख्याल रखो सारे, पढ़ते रहो, इसी बार सिलेक्शन लो। All the very very best, may God bless you all.